गायब करें belly fat पंद्रह दिनों में। हेलो दोस्तों, आज हम आपको बताने वाले हैं कि कैसे आप सिर्फ़ पंद्रह दिनों में ही अपने पेट की बढ़ी हुई चर्बी को गायब कर सकते हैं। आजकल हर कोई मोटापे से परेशान है और सभी लोग चाहते हैं कि उनका शरीर पतला और सुंदर दिखे। देखा जाए तो जब भी वज़न बढ़ता है तो पेट भी बाहर निकलने लगता है, जो कि देखने में बिल्कुल अच्छा नहीं लगता है। और इसकी वजह से काफ़ी सारी बीमारियाँ भी हो सकती हैं, जैसे BP, शुगर या दिल से जुड़ी बीमारियाँ। Belly fat बढ़ने के काफ़ी सारे कारण हो सकते हैं, जैसे एक्सरसाइज ना करना, संतुलित आहार ना लेना, बहुत देर तक एक ही जगह बैठे रहना या फिर बैठे बैठे सारे काम करना। तो दोस्तों, अगर आप भी अपने बढ़े हुए belly fat की वजह से परेशान हैं तो अब आपको बिल्कुल भी चिंता करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आज हम आपको ऐसे तरीके बताने वाले हैं जिससे सिर्फ़ पंद्रह दिनों में ही आपका belly fat गायब हो जाएगा। तो चलिए देखते हैं कि वो तरीके कौन से हैं। नंबर वन, खाने में संतुलित भोजन ले। जी हाँ दोस्तों, पेट के जिद्दी फैट को कम करने के लिए ज़रूरी है कि आप जो कुछ भी खाएँ वो सही मात्रा में ही खाएँ। कोशिश करें कि खाने में फाइबर और प्रोटीन की मात्रा ज़्यादा ले, क्योंकि प्रोटीन से हमारे शरीर को ताकत मिलती है और फाइबर लेने से हमारा पेट ज़्यादा देर तक भरा रहता है, जिससे हम बार बार खाने से बचते हैं। कोशिश करें कि अपने खाने में ज़्यादा से ज़्यादा फल और कच्ची सब्ज़ियाँ शामिल करें। आप इसे सैलेड के रूप में भी ले सकते हैं और आजकल तो आपको इंटरनेट पर अलग अलग तरह के सैलेड बनाने की रेसिपी भी आसानी से मिल जाएगी। अगर आप खाने से आधा घंटा पहले सैलेड ले लेंगे तो इससे आप ज़्यादा खाने से बचेंगे और ये आपके पेट के लिए भी सही रहेगा। इसके अलावा आप अपने खाने में सूप को भी शामिल कर सकते हैं। सर्दियों में तो अक्सर हम गरम गरम सूप लेना पसंद करते हैं, लेकिन गर्मियों में अक्सर इसे भूल जाते हैं। लेकिन अगर हमें अपने पेट की चर्बी को कम करना है तो हमें अपने खाने में सूप को भी शामिल करना होगा। आप सीज़न की सब्जियों को लेके आसानी से उसका सूप बना सकते हैं। इससे पानी के साथ साथ सब्ज़ियाँ भी आपके पेट में जाएँगी और इसमें फाइबर ज़्यादा होने से आपका पेट भी देर तक भरा रहेगा। आप रोज अलग अलग तरीके का सूप बनाकर ले सकते हैं। इसके अलावा आप खाने में लो फैट मिल्क और लो फैट पनीर या टोफू का इस्तेमाल करें। इसके अलावा ड्राई फ्रूट्स भी अपने खाने में शामिल करें। इस तरह से ज़्यादा से ज़्यादा प्रोटीन ले, जो कि आपकी सेहत के लिए काफ़ी अच्छा रहेगा और आपका पेट कुछ ही दिनों में गायब हो जाएगा। नंबर टू, गर्म पानी में नींबू। जी हाँ दोस्तों, ये भी पेट की चर्बी को कम करने के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। आप रोज़ाना सुबह खाली पेट इसे ले सकते हैं। अगर आप इसे गर्म पानी में लेंगे तो इसका असर और ज़्यादा होगा। इसे बनाने का तरीका भी बिल्कुल आसान है।
इसे बनाने के लिए पहले एक ग्लास पानी को गर्म कर ले और उसमें एक नींबू डाल ले और उसे सुबह सुबह खाली पेट ले। अगर आपको खाली नींबू लेने में मुश्किल लगे तो आप पानी में एक चम्मच शहद भी मिला सकते हैं। ध्यान रहे कि आपको चीनी का इस्तेमाल बिल्कुल भी नहीं करना है। सुबह सुबह नींबू पानी लेने से आपका पेट बिल्कुल साफ़ हो जाएगा और आपकी बॉडी का मेटाबॉलिज्म रेट भी बढ़ेगा। इसके अलावा ये भी ध्यान रखें कि पूरे दिन में भी आपको ज़्यादा से ज़्यादा पानी पीना है, जिससे आपके शरीर के सारे टॉक्सिन्स निकलते रहे और कोशिश करें कि ज़्यादा शुगर वाले या बाहर के कोल्ड ड्रिंक्स वगैरह ना ले। नंबर थ्री, खाने में ले अजवाइन। दोस्तों, अजवाइन हमारे पूरे शरीर से चर्बी को हटाने में काफ़ी मददगार हो सकता है। आप चाहे तो इसे सुबह खाली पेट ले सकते हैं। इसके लिए आप एक ग्लास पानी में आधा चम्मच अजवाइन को पूरी रात भिगो कर रखें और सुबह सुबह उठकर खाली पेट इसे ले ले। इसके अलावा आप अपनी खाने की चीज़ें बनाते समय भी अजवाइन का ज़्यादा प्रयोग करें। ये न केवल आपके पेट की चर्बी को कम करेगा, बल्कि आपके डाइजेस्टिव सिस्टम को भी अच्छा करेगा, जिससे अगर आपको पेट की कोई समस्या होगी तो उससे भी आपको छुटकारा मिल जाएगा। नंबर फोर, दालचीनी। दालचीनी के काफ़ी सारे फ़ायदे हैं। दोस्तों, आपने तो सुना ही होगा कि शुगर के मरीजों के लिए दालचीनी काफ़ी फ़ायदेमंद होती है। उसी तरह से पेट की चर्बी कम करने के लिए भी दालचीनी काफ़ी काम आती है। दोस्तों, आप पूरे दिन में एक बार एक ग्लास पानी में दालचीनी और थोड़ा सा शहद मिलाकर लीजिए। इससे आपके पेट की चर्बी आसानी से कम होगी। इसके अलावा आप अपनी चाय में भी इसे इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके लिए आप पहले थोड़ा पानी लीजिए और उसमें दालचीनी और थोड़ा अदरक डाल के अच्छे से उबाल लीजिए और उसके बाद उसमें दूध डाल के चाय बना लीजिए। अगर आप रोज़ाना ऐसा करते हैं तो इसके अच्छे नतीजे मिलेंगे। Number five, aloe vera juice. दोस्तों, आप सभी जानते ही होंगे कि एलोवेरा हमारी स्किन के लिए काफ़ी अच्छा माना जाता है, लेकिन स्किन के साथ साथ ये हमारे शरीर से चर्बी कम करने के लिए भी काफ़ी फ़ायदेमंद है। एलोवेरा से हमारी बॉडी का मेटाबॉलिज्म रेट अच्छा होता है और ये हमारे शरीर में फैट को भी इकट्ठा नहीं होने देता, बल्कि फैट को शरीर से निकाल देता है। इसके लिए आप एक ग्लास पानी में दो चम्मच एलोवेरा जूस और थोड़ा सा जीरा पाउडर मिला ले और इसे खाली पेट ले। और अगर आपको इसके बाद कुछ खाना है तो कम से कम एक घंटे के बाद ही खाएँ। इसका काफ़ी अच्छा असर आपको देखने को मिलेगा। Number six, apple cider vinegar. दोस्तों, वज़न कम करने के लिए एप्पल सिडर विनेगर भी काफ़ी फ़ायदेमंद माना जाता है, क्योंकि इससे हमारे शरीर की कैलोरीज तेज़ी से बर्न होती है। इसे लेने के लिए आप एक ग्लास पानी में दो चम्मच एप्पल सिडर विनेगर को मिला लें और उसे हमेशा खाने से आधा घंटा पहले ले लें। ये तरीका आपके पेट की चर्बी को काफ़ी तेज़ी से कम करेगा। नंबर सेवन, रोज़ाना एक्सरसाइज करें। दोस्तों, अच्छी डाइट लेना तो ज़रूरी ही है, लेकिन उसके साथ ही रोज़ाना एक्सरसाइज भी बहुत ज़रूरी है, क्योंकि अगर हम रोज़ाना सिर्फ़ बैठे रहेंगे और बिल्कुल भी एक्सरसाइज नहीं करेंगे तो पेट की चर्बी घटाना मुश्किल हो सकता है। इसके लिए आप रोज़ाना कम से कम आधा घंटा एक्सरसाइज ज़रूर करें। शुरुआत में आप रोज सुबह आधा घंटा पैदल चल सकते हैं। मॉर्निंग वॉक हमारे शरीर के लिए काफ़ी लाभदायक होती है। इसमें आप कोशिश करिए कि जल्दी जल्दी चले। अपने दिन की शुरुआत अगर आप मॉर्निंग वॉक से करेंगे तो ये आपके मेटाबॉलिज्म को बढ़ाएगा और फैट कम करने में मदद करेगा। इसके अलावा आप सीढ़ियाँ भी चढ़ उतर सकते हैं। दोस्तों, आप अपने घर पर ही सुबह शाम 10 से 15 मिनट सीढ़ियाँ चढ़े और उतरे। बता दें दोस्तों कि सीढ़ियाँ चढ़ना उतरना भी पेट कम करने के लिए काफ़ी अच्छी तरकीब मानी जाती है। इसके अलावा अगर आप बाहर कहीं या ऑफ़िस जाते हैं तो वहाँ भी कोशिश करें कि आप लिफ्ट का इस्तेमाल ना करें और सीढ़ियों का ही इस्तेमाल करें। इन चीज़ों के अलावा आप घर में कुछ एक्सरसाइज भी कर सकते हैं, जैसे कि situps, weight training, planks, crunches, squats, pushup. ये सभी एक्सरसाइज काफ़ी आसान है और इसे आप घर पर ही आसानी से कर सकते हैं। तो दोस्तों, ये थे वो सात तरीके जिसको अगर आप अपने डेली रूटीन में शामिल करते हैं तो आपका belly fat सिर्फ़ पंद्रह दिनों में ही बिल्कुल गायब हो जाएगा। सिर्फ़ आपको अपने डेली रूटीन में कुछ बदलाव करने हैं और हमारे बताए गए तरीके आजमाने की ज़रूरत है। तो दोस्तों, हमें उम्मीद है कि आप हमारे बताए गए तरीकों को ज़रूर आजमाएँगे और साथ ही हमें comment करके अपने एक्सपीरियंस ज़रूर बताएँगे। इसके अलावा अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगे तो हमारे चैनल Gyani-Ji Health को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें ताकि आपको लगातार हमारे चैनल से जुड़ी सभी अपडेट्स मिलते रहें। तब तक के लिए धन्यवाद।